डेली करंट न्यूज़ में अभी की खबर है, साइबर सुरक्षा अभ्यास Synergy का आयोजन। खबर को देखते हैं। हाल ही में Indian computer emergency response team यानी CERT-In ने साइबर सुरक्षा अभ्यास Synergy का संचालन किया है। यह आयोजन भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिक्स एवं IT मंत्रालय के तहत किया गया। यह अभ्यास सिंगापुर की साइबर सुरक्षा एजेंसी यानी CSA के सहयोग से तेरह देशों के लिए किया गया है। इस अभ्यास का विषय था रैंसमवेयर हमलों से निपटने के लिए सुदृढ़ नेटवर्क बनाना, यानी building network resiliency to counter ransomware attacks. चलिए अब अभ्यास के विशिष्ट उद्देश्यों के बारे में देख लेते हैं। रैंसमवेयर और जबरन वसूली की नीयत से किए गए साइबर हमलों के खिलाफ सुदृढ़ नेटवर्क बनाना, सदस्य देशों के बीच विभिन्न रणनीतियों एवं कार्य प्रणालियों का आकलन व आदान प्रदान करना और उन्हें बेहतर बनाना। आइए अब Synergy अभ्यास के बारे में जान लेते हैं। यह अभ्यास अंतर्राष्ट्रीय रैंसमवेयर विरोधी पहल रिजिलियंस वर्किंग ग्रुप के हिस्से के रूप में संचालित किया गया। इस अभ्यास का परिदृश्य वास्तविक जीवन की साइबर घटनाओं से लिया गया था, जिसमें एक घरेलू स्तर की घटना बड़ी होकर वैश्विक साइबर सुरक्षा संकट का रूप ले लेती है। इसमें प्रत्येक राज्य ने एक राष्ट्रीय संकट प्रबंधन टीम के रूप में भाग लिया। इसमें राष्ट्रीय C E R T S, C S I R T S, कानून प्रवर्तन एजेंसियों, संचार तथा I T, I C T मंत्रालय आदि सहित विभिन्न सरकारी एजेंसियों के प्रतिनिधित्वों ने भाग लिया था। यह अभ्यास सी आई आई सदस्य देशों के बीच बेहतर समन्वय एवं सहयोग से संबंधित अंतर्दृष्टि प्रदान करता है, जिससे नेटवर्क को सुदृढ़ बनाकर रैंसमवेयर हमलों से कारगर तरीकों से निपटा जा सके। CERT-In के बारे में जान लेते हैं। इसका पूरा नाम Indian computer emergency response team है। इसका गठन 2004 में किया गया था। यह देश में साइबर सुरक्षा के क्षेत्र में विभिन्न प्रयासों को अंजाम देने के लिए राष्ट्रीय नोडल एजेंसी के रूप में काम करता है। इनके प्राथमिक कार्यों में शामिल हैं भारतीय साइबर समुदाय के बीच सुरक्षा जागरूकता का प्रसार करना, ऐसी घटनाओं के प्रति तकनीकी सुविधाएं प्रदान करना और सलाह आदि उपलब्ध कराना, सूचित किए जाने वाले साइबर खतरों का लगातार विश्लेषण करना, साइबर घटनाओं को ट्रैक करना आदि। इसके उद्देश्यों में शामिल हैं देश में साइबर हमलों को रोकना और उन पर कार्रवाई करना, खामियों के विषय में रिपोर्ट करना और साइबर हमलों के प्रति राष्ट्रीय संवेदनशीलता को कम करना और प्रभावी कार्यों को बढ़ावा देना। यह भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत आता है।